Good morning students. तो आज की वीडियो में हम लोग स्टडी करते हैं about the format of profit and loss and we will discuss one question also here. So format of P and L में देखो, आपको बहुत अच्छे से पता है कि सबसे पहले आप ट्रेडिंग अकाउंट बनाते हो, है ना। ट्रेडिंग अकाउंट के बाद आप बनाते हो पी एंड एल, ठीक है। अब क्या होता है बेसिकली कि ट्रेडिंग अकाउंट जब भी बनाते हो आप, तो उससे रिजल्ट्स जो निकलते हैं वो या तो ग्रॉस profit निकल सकता है या ग्रॉस लॉस निकल सकता है, ठीक है। तो ऐसे केस में क्या होता है बेसिकली, जैसे कि मैं आपके सामने कोई भी एक ट्रेडिंग अकाउंट का अगर क्वेश्चन लूँ, फॉर एग्जाम्पल हमने ये ले लिया, ठीक है, ये हमने क्वेश्चन ले लिया। पहले आप ट्रेडिंग अकाउंट बनाते हो, है ना। तो ट्रेडिंग अकाउंट जब भी आप बनाते हो, फॉर एग्जाम्पल आपने ये ट्रेडिंग अकाउंट बनाया और इस तरीके से किया, ठीक है, तो इसका रिजल्ट क्या निकला कि आपका यहाँ पे ग्रॉस profit आ रहा है, राइट। और यहाँ पे मैंने लिखा भी है क्योंकि ट्रेडिंग अकाउंट के जो रिजल्ट होता है ग्रॉस profit का, उसको हम लोग ट्रांसफर कहाँ करते हैं, profit and loss account में करते हैं ना। तो इसका मतलब ट्रेडिंग अकाउंट के जो रिजल्ट है वो अगला अकाउंट कौन सा होता है, profit and loss account. तो ग्रॉस profit जो भी आया, यानी कि थ्री लाख एटी थाउजेंड का जो आया, उसको हम लोग ट्रांसफर करेंगे कौन से अकाउंट में, पी एंड एल अकाउंट में। तो जब हम ट्रांसफर करेंगे तो इसको ट्रांसफर करते हैं अपोजिट साइड पर, ठीक है। तो यानी कि अगला जब भी यहाँ पे पी एंड एल अकाउंट बनेगा, पी एंड एल अकाउंट बनेगा इस तरीके से, तो ये कहाँ पे रिकॉर्ड होगा, इस साइड पर। अगर ये इधर है ना तो ये इस साइड पे रिकॉर्ड होगा ग्रॉस profit, ठीक है। My pen is not working, sorry. तो टू ये जो ग्रॉस profit है, अगर ये लेफ्ट हैंड साइड है तो कहाँ पे ट्रांसफर हो जाएगा, राइट हैंड साइड पर ट्रांसफर हो जाएगा। लेकिन इन केस अगर कोई लॉस आ रहा है तो, तो वो लॉस इधर आता, तो लॉस कहाँ ट्रांसफर हो जाता, इस साइड पर। इन शॉर्ट ट्रेडिंग अकाउंट में ग्रॉस profit डेबिट साइड पर होता है तो पी एंड एल में क्रेडिट साइड पर ट्रांसफर होगा। अगर लॉस आता है तो वो क्रेडिट साइड पे आता है तो वो ट्रांसफर डेबिट साइड पर होगा। याद रखिएगा ट्रांसफर जब भी होगा तो वो अपोजिट साइड पर होगा, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे कि हमने देखा तो ग्रॉस profit इस साइड, इस साइड पे आ रहा था तो हमने यहाँ पे ट्रांसफर किया है, अपोजिट साइड पे करना है, ठीक है। ये पी एंड एल आ गया, gross profit transfer to the P and L वाला। दूसरी बात, इन केस अगर लॉस आता तो इस साइड आता ट्रेडिंग अकाउंट के, तो वो इधर जाता, तो profit आए तो क्रेडिट साइड पर आएगा पी एंड एल के, और अगर लॉस आता है तो डेबिट साइड पर आएगा, ठीक है। अब हम लोग आइटम्स देख लेते हैं कि कौन कौन सी आइटम्स आपकी पी एंड एल के डेबिट साइड पर आनी है और कौन सी आइटम पी एंड एल के क्रेडिट साइड पर आनी है। इस साइड को बोलते हैं डेबिट साइड और इस साइड को बोलते हैं credit side. I repeat, left hand side को डेबिट साइड बोलते हैं और राइट हैंड साइड को क्रेडिट साइड बोलते हैं, ठीक है। अब देखिए, आपको एक बात हमेशा बताई जाती है कि नॉमिनल अकाउंट में Debit all expenses and losses, credit all incomes and gains, है ना। तो डेबिट आप क्या करते हो, सारे के सारे खर्चों को डेबिट कर देते हो और सारी की सारी इनकम्स को क्रेडिट कर देते हो, सारे के सारे लॉसेस को डेबिट कर देते हो और सारी की सारी गेन या profit को क्रेडिट कर देते हो। तभी यहाँ पे मैंने profit को भी इसलिए ही क्रेडिट किया है, है ना। अब यहाँ पे देखिए, अब बात यह है कि कौन से खर्चे और कौन सी इनकम। तो जो भी खर्चे आपके ट्रेडिंग अकाउंट से रिलेटेड नहीं होते, प्रोडक्शन से रिलेटेड नहीं होते, वो ऐसे खर्चे कहाँ पे रिकॉर्ड किए जाते हैं, profit and loss में। ठीक है, मैंने आपको पहले ही बता दिया था, ट्रेडिंग अकाउंट में वो खर्चे आते हैं जो प्रोडक्शन से रिलेटेड हैं, यानी कि डायरेक्ट एक्सपेंसेस। और profit and loss account में आपके वो खर्चे आते हैं जो कि प्रोडक्शन से रिलेटेड नहीं होते, यानी कि इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस। ठीक है, तो यहाँ पे हम लोग स्टडी कर लेते हैं कि कौन-कौन से खर्चे आएँगे। देखिए, सबसे पहले आ जाता है आपका ऑफिस के एक्सपेंसेस। ठीक है, तो ऑफिस के एक्सपेंसेस में तो ऑफिस के एक्सपेंसेस में कौन-कौन से खर्चे आते हैं, लाइक ये मैंने आपको पहले ही बता दिया था। फॉर एग्जाम्पल, ऑफिस में जितने भी पर्सन्स काम कर रहे हैं उनको सैलरी देना, जैसे कि मैंने आपको बताया था वेजेस एंड सैलरी आएगा तो ट्रेडिंग अकाउंट में आएगा और सैलरी एंड वेजेस आ जाएगा तो पी एंड एल में। नेक्स्ट आ जाता है आपका rent, rate and taxes. Obvious सी बात है, ऑफिस का रेंट, रेट, टैक्सेस सब इधर आएगा। ऑफिस में जो भी प्रिंटिंग एंड स्टेशनरी यूज हो रही है या पोस्टेज है या लाइटिंग है, मैंने आपको बताया भी था, अगर फैक्ट्री लाइटिंग आएगा, factory lighting, I repeat, lighting के आगे फैक्ट्री लगी होगी, ठीक है, तो अगर फैक्ट्री लाइटिंग आ जाएगा तो ट्रेडिंग अकाउंट में आएगा। लेकिन अगर खाली लाइटिंग आए या ऑफिस लाइटिंग आए, I repeat, अगर खाली लाइटिंग आए, सॉरी लाइटिंग आए या ऑफिस लाइटिंग आए तो वो आपका ऑफिस एक्सपेंसेस में आएगा। Insurance premium, again office, telephone, office, legal, office, audit fees. Audit fees का मतलब क्या होता है, जब आपने, जब आप अपने अकाउंट्स को चेक करते हो ना, वेरीफाई कराते हो अपने रिकॉर्ड्स को ऑफिस में, तो उसको हम लोग ऑडिट फीस बोलते हैं। Travelling expenses, establishment, trade expenses, general expenses सब आपके ऑफिस एक्सपेंसेस में आते हैं। ठीक है, नेक्स्ट आ जाता है सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन एक्सपेंसेस, जो कि सेल से रिलेटेड है। जैसे कि माल बेचते वक्त जो भी आपने कैरेज, यानी कि जब माल आपका, जब आप सेल करोगे तो बाहर जाएगा, है ना, अ, किसी भी, अ, ट्रांसपोर्टेशन के मीडियम से, तो आप उसको पे करोगे ना किराया, तो कैरेज आउटवर्ड है या कैरेज ऑन सेल है, बात तो एक ही है, यानी कि सेल पर आइए तो सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन हुआ। एडवर्टीजमेंट क्यों करते हो? ताकि सेल ज़्यादा से ज़्यादा हो, तो इसलिए यहाँ पे एडवर्टीजमेंट आया क्योंकि सेल से रिलेटेड है। नेक्स्ट है कमीशन, अगेन जितना ज़्यादा सेल करोगे उतना ज़्यादा कमीशन मिलेगा। ब्रोकरेज, ब्रोकरेज का मतलब क्या होता है, जो अमाउंट ऑफ कमीशन हम लोग पे करते हैं सेल कराने पर। बेड डेट्स, जब भी आप माल बेचते हो तो कई बार नुकसान हो जाता है, है ना, सामने वाला कई बार पेमेंट नहीं करता, तो उसको बोलते हैं बैड डेट्स, ठीक है। आगे इसकी ट्रीटमेंट आएगी नेक्स्ट चैप्टर में। एक्सपोर्ट ड्यूटी, अगेन एक्सपोर्ट का मतलब क्या होता है, माल बेचना लेकिन बाहर, outside the country. Packing expenses, packing तब करोगे जब सेल करना होगा, डिलीवरी वैन तब बुलाओगे जब सेल करना होगा, स्टेबल एक्सपेंसेस भी तभी यूज होते हैं। नेक्स्ट आ जाता है आपका मिसलेनियस, ऐसे खर्चे जो ऑफिस और सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन में नहीं आए तो वो खर्चे सारे के सारे जो ऊपर वाले में नहीं आए वो अब आएँगे, जैसे कि डिस्काउंट अलाउड या रिपेयर या डेप्रिसिएशन या इंटरेस्ट डेबिट आएगा यहाँ पे, क्योंकि इंटरेस्ट क्रेडिट आपका क्रेडिट साइड पर आता है, ठीक है। इंटरेस्ट डेबिट, बैंक के चार्जेस या कोई भी एंटरटेनमेंट एक्सपेंसेस है, कन्वेयंस है, डोनेशन है, चैरिटी है, loss on the sale of asset है, क्योंकि नॉमिनल जो अकाउंट है के थ्रू लॉसेस को भी डेबिट किया जाता है, है ना। तो discount allowed, repair, depreciation, interest, bank charges, ये सब ऊपर नहीं आए ना तो ये इधर आएँगे खर्चे, मिसलेनियस खर्चे जो कि ऑफिस एंड सेल्स में नहीं आते वो यहाँ पे आते हैं। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं इनकम्स को। इनकम में आ जाता है rent from the tenant. Tenant का मतलब क्या होता है, जो किराएदार हैं, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल आपने अपने ऑफिस का एक हिस्सा किराए पर दे रखा है तो आपके पास रेंट आप आएगा ना, यानी कि रिसीव करोगे, आप रिसीव करोगे तो इनकम है क्रेडिट। सेम इसी तरीके से रेंट, रेंट अगर डेबिट होता तो इधर आता, रेंट रेट एंड टैक्सेस में है ना, और अगर रेंट क्रेडिट है तो वो इधर आएगा। डिस्काउंट अलाउड इधर आया था, ये देखिए डिस्काउंट अलाउड या डेबिट, तो डिस्काउंट क्रेडिट या डिस्काउंट रिसीव इधर आ जाएगा। कमीशन रिसीव इधर आ जाएगा। ध्यान रखिएगा जहां पे भी रिसीव आना है वो वैसे ही इनकम है और इनकम क्रेडिट ही होती है। नेक्स्ट आ जाता है इंटरेस्ट ऑन इन्वेस्टमेंट, कि आपने कहीं पे पैसा लगाया।